नमस्कार दोस्तों, Mamta ki Rasoi में आपका स्वागत है। आज बनाएंगे बहुत ही स्वीट और बहुत ही टेस्टी रेसिपी। इस रेसिपी के सामने रसगुल्ले भी फेल हैं और ये झटपट बनके तैयार हो जाती है और घर में रखी चीज़ों से बनके तैयार हो जाती है। तो इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा और मेरी रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन दबाना ना भूलिएगा। इसके लिए मैंने यहाँ पे तीन ब्रेड स्लाइस ली है। तो इस रेसिपी को जब बचपन में हम खाते थे तो बस ब्रेड और दूध और थोड़ी सी शक्कर डाल लेते थे और खा लेते थे, पर आज उसे नए तरीके से बनाएंगे। तो यहाँ पे देखिए मैंने डाल दिया है फ्राइंग पैन में घी। घी के जगह पे आप बटर का भी यूज़ कर सकते हैं। घी डालने के बाद जो ब्रेड स्लाइस है ना, हम इस तरीके से इसमें रख देंगे और तीनों ब्रेड स्लाइस को बराबर रखेंगे। बस एक साइड से अच्छे से फ्राई होने देंगे, थोड़ा सा हल्का सा ब्राउन कलर आने देंगे, फिर हम इसे पलट लेंगे। गैस की फ्लेम को यहाँ पे आपको मीडियम ही रखना है, नहीं तो ब्रेड जल जाएगा। तो यहाँ पे देखिए एक साइड अच्छे से थोड़ा सा ब्राउन कलर आ चुका है, तो मैंने इस तरीके से उठा के इसे पलट लिया है। अब दूसरे साइड से भी हम हल्का सा घी डाल देंगे ताकि जो ब्रेड स्लाइस दूसरी है वो भी अच्छे से ब्राउन कलर सीख के तैयार हो जाए। बहुत ही लाजवाब लगती है ये रेसिपी। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा, आपके बच्चों को आपको बहुत पसंद आएगी। और जब आपका मीठा खाने का मन हो ना, तो इस रेसिपी को झटपट बना के तैयार कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए मैंने लिया है एक से डेढ़ कप दूध और इस दूध को एक ही बार पूरा नहीं डालना है आपको, थोड़ा-थोड़ा करके डालना है। तो थोड़ा सा दूध डाला है मैंने और जैसे इसे ब्रेड को इस तरीके से हम सरकाते रहेंगे इधर उधर, उतने में ही जो मिल्क आपने ऐड किया है ना वो भी सूखता रहेगा। तो ये देखिए मैंने फिर से डाल दिया है। तो आपको थोड़ा-थोड़ा करके ही इसी तरीके से डाल लेना है। तो आप देख पा रहे होंगे इस तरीके से हल्के हाथों से हिलाइएगा ताकि जो हमारा ब्रेड है वो टूटे ना। और ये देखिए सारा जो मिल्क है इसमें सोख ले। तो इस तरीके से बनाएंगे लाजवाब सी milkbread की रेसिपी। तो ये milkbread बहुत ही टेस्टी बनता है, आप इसको अपने घर में ज़रूर बनाइएगा। तो यहाँ पे देखिए आप देख पा रहे होंगे जो सारा दूध है वो सूख चुका है। अब मैं इसे उठा के इस तरीके से पलट लेती हूँ। इसे पलटने के बाद थोड़ी देर के बाद हम ऊपर से थोड़ा-थोड़ा दूध और ऐड करेंगे ताकि दूसरी साइड भी हमारी अच्छे से इसमें दूध से भर जाए। तो ये देखिए यहाँ पे दूध थोड़ा सा और डाल दिया है मैंने और इस तरीके से देखिए मैंने घुमा घुमा के इसे सेक लिया है। और अब मैं क्या करूँगी, इसे उठा के पलट दूँगी। तो ये देखिए इस तरीके से उठाएंगे और इसे पलट देंगे। ये देखिए इसे मैंने प्लेट में पलट दिया है, प्लेट में उतार लिया है और आप देख पा रहे होंगे कलर बहुत ही प्यारा आया है। मीठे के लिए मैंने थोड़ी सी हनी ऊपर से ऐड की है, आप देख रहे होंगे बहुत ही डिलीशियस सी बन के तैयार है ये रेसिपी। आप इस तरीके से इसे कट करें और गर्मा-गर्म खाएं तो खाने का स्वाद और बढ़ जाता है। मेरी ये milkbread की रेसिपी आपको कैसी लगी, रेसिपी पसंद आई हो तो रेसिपी को लाइक ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं नई रेसिपी के साथ।